मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरा मोती, मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती। जी हाँ, आओ सबसे पहले अपना देश, तब हम सब सभी मिलकर देश को नवनिर्माण करें, देश को शक्तिशाली बनाएं और देश की खूबसूरती और सुंदरता भी यही कहती है। देश के किसान और देश के फौजियों को समर्पित करता है। नमस्कार, मैं हूं लालचंद सोनी। aajsubahtimes में आप सभी का स्वागत है। अपना देश जब मजबूत होता है, शक्तिशाली होता है तो गर्व महसूस होता है कि हम भारत के रहने वाले हैं। भारत की सवा सौ करोड़ देशवासियों के आशीर्वाद से आज शक्तिशाली हो रहे हैं और यह इरादा मजबूत के साथ हम डिगे रहते हैं। इरादा नेक होना चाहिए, कोई भी हो, और खोजबीन जारी होना चाहिए। हमारे देश की फौज जिस तरह से देश की रक्षा सुरक्षा करने के लिए चौबीसों घंटा तैनात रहते हैं और टस से मस नहीं होते हैं, वैसे हमारे देश के वैज्ञानिक दिन रात देश की मजबूती के लिए भी कदम पर कदम बढ़ाए रखते हैं। अपने अपने क्षेत्रों में आज लगातार रिसर्च करते हुए देखा जा सकता है, चाहे चांद तारों की मिशन की बात हो, चाहे तेजस बनाने की रक्षा सुरक्षा की बात हो, चाहे कोरोना वैक्सीन की ताज़ा आप उदाहरण देख सकते हैं। सभी हमारे वैज्ञानिक तरह तरह की खोजबीन में लगे रहते हैं और देश को शक्तिशाली और मानवता के लिए हमेशा आगे रहते हैं। आप देख सकते हैं कि कोरोना काल जिस तरह से लंबी लड़ाई चली गई और आज वैक्सीन भारत ने जो है तैयार किया और देश विदेश में अपनी सेवाएं आज कोरोना वैक्सीन दे रही है। इसे कितना हम उन्हें धन्यवाद देते हैं जो हमारे वैज्ञानिक जो है जल्द से जल्द दिन रात खोजबीन करके और देश को मजबूत बनाए हैं और मानवता के लिए जीवन की एक अलग उदाहरण उन्होंने पेश की हैं। तो हम उन्हें सैल्यूट करते हैं, अभिनंदन करते हैं। तो ऐसे खोजबीन हमेशा जारी रखना चाहिए, चाहे देश की सुरक्षा की बात हो और चाहे मानवता की जीवन की बात हो। तो हम सब क्यों ना आगे बढ़ें और क्यों ना हम सोचें अपने देश के बारे में। आइए हम सब सकारात्मक सोच रखें और हमेशा अपना विश्व को एक परिवार के रूप में देखा जाए और सभी को आगे बढ़कर यह कार्य करना चाहिए। आइए देखते हैं रिटायर फौजी राजेश गुप्ता जी की कुछ संदेश देश की शक्ति और मजबूती के लिए हमेशा आप तक अपनी संदेश पहुंचाते रहे हैं। वहीं पर भारतीय थल सेना को आत्मनिर्भर मेक इन इंडिया, स्वदेशी के अर्जुन MBT और MK I A के टैंक जैसे निर्माण करके और वह देश की रक्षा सुरक्षा में एक कामयाबी मिली है। यह टैंक 14 फरवरी 2021 को राष्ट्रीय रक्षा सुरक्षा में शामिल किया गया। अत्यधिक खुशी की बात है जब देश इस तरह की सोच और संदेश देखी तो गर्वित महसूस हुई और चेहरे पर मुस्कान की अलग झलक दिखाई दिया। देश के सभी लोगों ने चेहरों पर खुशियां झलकती दिखाई दी। देश और शक्तिशाली हो, मजबूत हो, इसे देखते हुए सभी लोगों ने बढ़ चढ़कर अपनी अपनी राय रखी है। इसे लेकर सबसे पहले आज हम सभी लोग खुश हैं और आप सभी स्वस्थ रहें, जीवन में अपने परिवार और देश के खुशियों के लिए हमेशा जिएं। आप हमेशा सकारात्मक सोच रखें और सुनिए रिटायर फौजी राजेश गुप्ता जी के एक संदेश देश की आन बान शान और सुरक्षा को लेकर आज लगातार बताते रहे हैं, आप तक अपनी आवाज़ बता संदेश सुनाते रहे। आगे एक रिपोर्टिंग आप देखिए।
बड़ी ही खुशी की बात है, प्यार भरा तोहफा हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने 14 फरवरी 2021 को भारतीय सेना को दिया है और भारतीय सेना के इस प्यार भरे तोहफे को पाकर बहुत ही खुश है और हमारे देश के वासी भी बहुत खुश हैं। इस प्यार भरे तोहफे को अर्जुन MBT टैंक के नाम से हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने हमारी थल सेना को दिया है और वास्तव में हमारी भारतीय सेना अब और दमखम से मजबूत हो गई है। अर्जुन MBT tank mark one A वास्तव में अपने में बहुत ही बड़ा एक शक्तिशाली टैंक है, जिसका स्वदेशी आत्मनिर्भर मेक इन इंडिया के तहत हर एक चीज़ सब भारतवर्ष में बनी है। बहुत खुशी की बात है और बहुत ही प्यार भरी बात है। इस चौदह तारीख को जो प्यार का तोहफा मिला है देश की सेना को, वास्तव में ये कभी हम लोग भूलेंगे नहीं। इस टैंक की खासियत भी बहुत है, इसमें फायर पावर भी बहुत है और इसकी जो ट्रांसमिशन पावर है, शक्ति है, वो भी बहुत ज़्यादा है और चलते समय ये माइंस का इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मिसाइल का इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये काम करने के लिए हमारे देश के सेना विभाग में जो भी वैज्ञानिक लगे हुए हैं, इस काम को करने के लिए उनको बार बार सैल्यूट करते हैं। आपको पता होगा कि हमारी रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत डीआरडीओ और डीआरडीओ के अंतर्गत सीबीआरडीई ने इसको बनाकर तैयार किया है, जो वास्तव में मेक इन इंडिया स्वदेशी आत्मनिर्भर की एक सीढ़ियाँ चढ़ते हुए हम ऊपर जा रहे हैं। वो दिन दूर नहीं कि हमारी भारतीय सेनाएँ स्वदेशी का, आत्मनिर्भर का और मेक इन इंडिया का सारा सज्जो सामान लेकर, युद्ध का सामान लेकर, इसके साथ ही अपने देश की सीमा की रक्षा करने के लिए तत्पर और मजबूत हो सके लड़ेंगी और सीना तान के दुश्मनों का जवाब देंगी। वास्तव में इन सब उपलब्धियों के लिए हम इसमें जो भी लोग लगे हुए हैं, चाहे वो आयुध निर्माणी बोर्ड हो और उसकी निर्माणियाँ हो जो इकतालीस हैं और जो डीआरडीओ है और उसके जितने भी इस्टेब्लिशमेंट हो वो हो और साथ ही साथ रक्षा मंत्रालय के जितने विभाग हैं, इन सब का जो कार्य है बड़ा ही सराहनीय है और बड़ा ही गर्व भरा है कि आज के तारीख में हमने अपने प्यार भरे तोहफे को भारतीय सेना को सुपर्द किया है और बड़े गर्व के साथ हम कह सकते हैं कि अब हमारी भारतीय सेना ऐसे ही दिन रात दिन रात और दिन रात चौगुनी उन्नति करके ऐसे ही और आयुध उपकरणों को पाकर वो दिन दूर नहीं कि हर जगह, हर कोने में भारत की सीमा में हमारे स्वदेशी आत्मनिर्भर और मेक इन इंडिया का नारा बजेगा, उसका बाजा बजेगा, उसका जो है बुलंदी से हर जगह दिखाई देंगी ये चीज़ें कि स्वदेशी की चीज़ें हमको मिल गई हैं, मिल रही हैं और हमारे वैज्ञानिक दिन रात, हमारे तकनीकी दिन रात इसके सोच में, इसके शोध में लगे हुए हैं और इसको बनाकर इसकी निर्माण करने में लगे हुए हैं, जो पूरी तरह से गुणवत्ता के लिए खरे उतरे हैं। इसमें कोई भी शक नहीं कि पूरी तरह से गुणवत्ता से ये खरे उतरे हैं और जो हमारा गुणवत्ता के प्रति सतर्कता है, जागरूकता है, उसमें हम कोई भी समझौता करने वाले नहीं हैं, क्योंकि देश की सेना के पास जो हथियार होते हैं वो हमारे पूरे विश्वास के साथ वो देश की सीमा की रक्षा करते हैं। इसलिए दिन दुनी रात चौगुनी उनका जो हौसला है हम बढ़ा रहे हैं, बढ़ाते जाएंगे और यही कहते रहेंगे कि सारा देश आपको बधाई दे रहा है, आप सब लोगों को शुभकामनाएं दे रहा है। जय हिंद, जय Bharat. Rajesh Gupta, ACC staff state chief, west UP. आपको ये 14 फरवरी 2021 को प्यार भरे फूलों का तोहफा आप सब भारतीय सैनिकों को, सारे वैज्ञानिकों को और जो भी इस कार्य में लगे हैं उन सबको मेरी तरफ से, देश की तरफ से, एसीसीएफ की तरफ से भेंट है, स्वीकार कीजिए। जय हिंद, जय भारत। भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय।
नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।